तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ 1 मंथ का hair growth challenge. अगर आप इस चैलेंज को एक्सेप्ट करते हैं और जो मैं बताती हूँ आप वो करते हैं तो आपके बाल बहुत तेजी से लंबे होंगे, बालों का झड़ना रुक जाएगा। ये एक हेयर मास्क है जो इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। इसको आपको एक महीने तक हर हफ्ते 2 बार लगाना है, हफ्ते में 2 बार लगाना है। और ये एंशिएंट टाइम से यूज होता आया है। ये पुराने जमाने में लोग यूज करते थे, इसीलिए उन लोगों के बाल इतने लंबे घने रहते थे।
Hi everyone, I am Garima and welcome to my channel. तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ hair growth challenge share करने वाली हूँ। मैं आप लोगों को चैलेंज दे रही हूँ हेयर ग्रोथ का, वो भी एक महीने का। तो एक महीने के अंदर ही अगर आप इसको कंसिस्टेंटली करते हैं तो आपके बाल बहुत तेजी से लंबे होंगे और आपके बालों में बहुत ही पॉजिटिव डिफरेंस देखने को मिलेगा। आपको आपके बाल बहुत ज्यादा सिल्की, शाइनी और स्ट्रांग हो जाएंगे, डेफिनेटली हो जाएंगे। ये मेरा चैलेंज है और मैं गारंटी देती हूँ इस बात का। अगर आप इसको हफ्ते में 2 बार करते हैं तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। एक महीने के लिए आपको करना है रेगुलरली, आपको स्किप नहीं करना है इस चीज। तो इस hair growth challenge में मैं बेसिकली एक बहुत ही बढ़िया सा हेयर मास्क लेके आई हूँ जो कि आपके बालों के लिए बहुत ही अच्छा होगा। वीडियो शुरू करने से पहले आप प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि आपसे मेरी कोई भी वीडियो मिस ना हो जाए। मैं हमेशा बहुत सारी इंफॉर्मेटिव वीडियो अपने चैनल पे लेके आती रहती हूँ जो कि बहुत बेनिफिशियल होंगी अगर आप फॉलो करेंगे तो। अब चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं।
तो हेयर मास्क बनाने के लिए हमें चाहिए चावल। कोई सा भी आप चावल ले लीजिए जो भी आपके किचन में हो, उसको वॉश कर लीजिए अच्छे से। उसके बाद हमें लेना है फ्लैक्स सीड यानी अलसी का बीज। तो इसके अंदर बहुत ज़्यादा ओमेगा 3 फैटी एसिड होता है, विटामिन ई होता है, जो कि हमारे बालों को बहुत अच्छे से नरिश करता है, कंडीशन करता है और हेयर फॉलिकल्स को स्ट्रॉन्ग बनाता है। अब क्या करना है, दोनों चीज़ों को, राइस को और फ्लैक्स सीड को मिक्स करके उसमें पानी डाल देना है कटोरी में। और आप इसको क्या करिए कि रात भर के लिए भिगो के छोड़ दीजिए, अच्छे से कवर कर लीजिए इसको। फिर उसके बाद इसको रात भर के लिए ऐसे ही ढका रहने दीजिए। नेक्स्ट मॉर्निंग आप देख सकते हैं ये अच्छे से भींग चुका है और इसके अंदर पानी के अंदर सारी वैल्यूज आ गई हैं। बट हमें इसे और इफेक्टिव करना है और इफेक्टिवली यूज करना है तो इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। खूब अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए ताकि इसका अच्छा सा पेस्ट बन जाए। आप यहाँ देख सकते हैं ये अच्छे से ग्राइंड हो चुका है। अब इसको क्या करना है कि हमने मसलिन क्लॉथ की हेल्प से छान लेना है ताकि जो भी ग्रैनुअल्स है ना वो आपके बालों में फंसे ना। फिर उसके बाद क्या करना है, आप देख सकते हैं ये कितना अच्छा सा लिक्विड बन के रेडी हो गया हमारा। ये इसमें हमारा जेल भी है फ्लैक्सीड का, और आप देख सकते हैं इसको फेंकना नहीं, इसको as a body scrubber use कर सकते हैं आप। अब हम लोग इसमें शिकाकाई पाउडर मिक्स करेंगे। ये है शिकाकाई पाउडर। तो 2 टेबल स्पून से थोड़ा सा ज्यादा मैंने शिकाकाई पाउडर लिया है। ये है रीठा पाउडर, तो इसको भी हमने 2.5 टेबल स्पून रीठा पाउडर भी ले लेना है। अब हमको क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप है हमारा मुल्तानी मिट्टी का। मुल्तानी मिट्टी इसमें हम लोग थोड़ा सा ज्यादा ऐड करेंगे, 3 टेबल स्पून के करीब।
और फिर उसके बाद इसमें हमने ऐड करना है योगर्ट यानी दही। घर की बनी हुई दही है, 100% नेचुरल है और थोड़ी सी खट्टी हो तो बहुत अच्छी बात है। फिर उसके बाद सब चीज़ को अच्छे से मिक्स कर लीजिए आप ताकि पेस्ट बन जाए। उसके बाद हमने इसमें ऐड करना है लेमन। तो लेमन मैं थोड़ा सा ज़्यादा ही ऐड करूँगी, 1 टेबल स्पून के करीब। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे ऑलिव ऑयल। कोई सा भी ऑयल जो भी आपके पास है आप उसको यूज़ कर लीजिए। मैं यहाँ पे ऑलिव ऑयल यूज़ कर रही हूँ। और अगेन हम लोग इसको ढक के 2.5 घंटे के लिए छोड़ेंगे, फिर लगाएंगे बालों में।
अब मैं लगाने जा रही हूँ ये हेयर मास्क और मेरा बाल बिल्कुल भी क्लीन है, मैंने अभी कल ही शैम्पू किया था। तो जब आपका बाल क्लीन होता है तभी आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा इस हेयर मास्क का। पहले स्कैल्प को कवर कर लेंगे अच्छे से, उसके बाद अपने पूरे बालों में लगाएंगे इसको। तो आप देख सकते हैं मैंने हेयर मास्क लगा लिया है। अब मैं इसको कम से कम 4 घंटे के लिए छोड़ूंगी ताकि सारी चीज़ों का अच्छे से बेनिफिट मिल जाए मेरे बालों को और स्कैल्प को। फिर उसके बाद नॉर्मल वाटर से मैं हेयर वॉश करूंगी, मैं शैम्पू का यूज़ नहीं करने वाली हूँ।
तो आप देख सकते हैं मैंने हेयर वॉश कर लिया है, बालों में शाइन आप देख सकते हैं। मेरा बाल अभी पूरी तरह से ड्राई नहीं हुआ है, फिर भी आप मेरे बालों में शाइन देख सकते हैं, कितनी ज़्यादा शाइन आ गई है। मेरे बाल अभी ड्राई नहीं हुए थे और रात होने वाली थी, तो मैंने सोचा कि मैं अभी वीडियो शूट कर लेती हूँ, इसीलिए ये शाम का वक्त है, मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। तो आप देख सकते हैं मेरे बालों में शाइन भी बहुत ज़्यादा आ गई है। तो ये हेयर मास्क बहुत ज़्यादा अच्छा है और ये एंशिएंट टाइम से यूज़ होता आया है। मुल्तानी मिट्टी को लोग अपना बाल धुलने के लिए, बाल को साफ करने के लिए पहले के ज़माने में यूज़ करते थे। तो ये सारी चीज़ें बहुत नेचुरल हैं, 100% नेचुरल हैं ऑफ कोर्स, और बहुत ज़्यादा इफेक्टिव हैं। अगर आप इस हेयर मास्क को हफ्ते में 2 दिन 1 महीने तक लगातार यूज़ करते हैं तो आपके बालों में बहुत ज़्यादा ह्यूज डिफरेंस देखने को मिलेगा। आपके बाल बहुत स्ट्रांग भी हो जाएंगे। और अगर साथ में अगर जो मैंने लड्डू शेयर किया है उसको भी आप खाते हैं ना, तो आपके बाल 100% झड़ना रुक जाएगा, आपके बाल बहुत तेजी से लंबे होंगे।
ये थी मेरी आज की वीडियो और मुझे उम्मीद है कि मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी आपको। और हाँ, मेरे इंस्ट्रक्शन को फॉलो जरूर करिएगा आप। अगर आप अपने बालों को लंबा, घना, खूबसूरत बनाना चाहते हैं, साथ ही अपने बालों का झड़ना रोकना चाहते हैं, तो इसको 1 मंथ तक कंटिन्यू जरूर यूज करिएगा, तभी आपको रिजल्ट मिलेगा अच्छा। और अगर आप लोगों को मेरी वीडियोस पसंद आती हैं, फ्यूचर में आप मेरी वीडियोस देखना चाहते हैं, तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और मेरी वीडियोस को अपने फ्रेंड्स और फैमिली में भी शेयर करिएगा। और अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड स्टे हैप्पी।